हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल, स्टार क्लासिस, स्टार क्लासिस में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एप्लिकेशन फोर लेट फीस सब्मिशन आगर हम स्कूल में पढ़ते हैं, यो कॉलेज में पढ़ते हैं और अगर किसी वज़े से हमें जो अपनी फीस है वो लेट सब्मिट करनी पढ़ रही है तो हमें आप्लिकेशन किस तरह लिखनी है? वो इस वीडियो में हम देखेंगे ओके फ्रेंट्स तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो सबसे पहले हम लिखेंगे टू कोमा टू के बाद नीचे वाली लाइन में हम लिखेंगे प्रिंसीपल मतलब दू का मतलब होता है मोध्य या मोध्य या शिरीमान मुक्याद्यापक जी जी तरह हम इंदी में लिखते हैं उस तरह हम इदर लिखेंगे दू करते हैं और आप कोलेज में पढ़ते हैं तो अपने कोलेज का नाम फिर इदर लिखेंगे आप अपना स्कूल का एडरस यूर श्कूल एडरस यह आपको लिखना है, उसके बाद हम एक लाइन छोड़ेंगे और फिर हम लिखेंगे subject, subject मतलब wish application पर subject लिखना जरूरी होता है, तो हम इदर लिखेंगे अब हमारा subject क्या है application for late fee submission मतलब किस topic पर हमें application लिख रहे हैं, वही इसका subject होता है तो हम इसका subject लिखेंगे इदर application for late fee submission full stop, फिर हम लिखेंगे, एक लाइन छोड़ेंगे, लिखेंगे respected, respected sir या फिर respected madam मतलब आदर्ने श्रीमान जी या श्रीमती जी, यह हम लिखेंगे फिर हम यहां से start करेंगे with due respect मतलब बहुत ही आदर के साथ या आदर के साथ I back to say that मैं यह कहना चाहता हूँ या यह मैं यह कहना चाहती हूँ I am I am मतलब मैं हूँ a student a student of class कौन सी class के आदर स्टूडेंट है वो इदर आपको लिखना है of your school मैं बहुत ही आदर के साथ या आदर के साथ मैं यह कहना चाहता हूँ कि मैं आपके स्कूल में कक्षा जो सी class में आप पढ़ते हैं वो आप इदर लिखेंगे का छात्र हूँ या छात्रा हूँ I have not paid my school fees for the month of कौन से मन्त की फिस आपने जमानी करवाई वो आपको इदर लिखना है then full stop this delay इस बेन दो तो तो दो इल्नेस अव मैं फदर और और सम् फाइनेंशियल प्रोब्लम्स इन माई होम यह जो फीस देने में देरी हुई है उसका कारण मेरे पिता जी की बिमारी है और हमारे घर की आर्थिक्स देती है यह जो फीस लेट हो रही है उसका कारण मेरे पिता जी बिमार है और हमारे घर की आर्थिक्स देती है इस वजए से मैं यह फीस इस मेन की जमा नहीं करवा पाया हूँ यह जमा नहीं करवाई है उसके बाद हम नीचे लिकेंगे देर्फोर देर्फोर मतलब इसलिए देर्फोर आई देर्फोर मतलब इसलिए आए रेक्वेस्ट यू तो I request you to kindly allow me to pay late fees इसलिए मुझे अलाव करें कि मैं अपनी फीस लेट जमा करवा सकूँ I would be grateful if you consider मैं आपका बहुत अभारी रहूंगा अगर आप जो मेरी विन्ती है या जो मेरा अनुरोध है उस पर विचार करेंगे तो मैं आपका बहुत अभारी रहूंगा therefore I request you to kindly allow me to pay late fees इसलिए मैं आपसे request करता हूँ कि please मुझे late fees जमा करने के लिए permission दे I would be grateful if you consider my request मैं आपका अभारी रहूंगा अगर आप मेरे अनुरोध पर विचार करेंगे उसके बाद हम लिकेंगे thanking you दन्यवाद yours obediently yours obediently आपका आग्यकारी इधर आप लिखेंगे अपना नाम अपनी क्लास अपना रोल नमबर और डेट किस दिन आप ये application सब्मिट करें वो इधर लिखेंगे यहाँ पर यूर्स ओबिडेंटली का मतलब होता है आपका आग्यकारी इंग्लिश में दोनों को यही लिखना है आप इसके जगहाँ पर यूर्स फेर फूली भी लिख सकते हैं ओके तो नेम क्लास रोल नमबर और डेट यह है easy application for late fees submission अगर आप college में हैं या school में हैं और किसी बज़े से आपको अपनी fees late submit करवाने पड़ रही है तो आप यह application लिख सकते हैं 2. the principal, your school name, your school address, subject, application for late fee submission, respected sir or respected madam with due respect, I beg to say that I am student of class, इदर आप अपनी class लिखें, of your school I have not paid my school fees for the month of, इदर मन्त लिखें कौंसे मेने किसी जमाने करवाई this delay has been due to the illness of my father and some financial problem in my home therefore I request you to kindly allow me to pay late fee, I would be grateful if you consider my request thanking you, you are so obediently name, class, role number and date अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगये हो, वीडियो आपके लिए helpful हो तो प्लीज वीडियो को like, share और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें thank you for watching our channel star classes peace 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 झाल झाल